ये यमक वक्की कथा और गाथा नंबर नोड़ दस राजगीर से आरम होती है और साविति तक जाती है स्रावस्ती तक जाती है जो आज के समय स्रावस्ती है राजगीर है या राजगीर हुआ यूँ कि जब भग्नवान बुद्ध ने अपने कपिलवस्तु पहुँच कर और वहां अपने भाईयों को दिखा दी तो उसमें देवदत ने भी दिखा ली देवदत उनके मामा का लड़का था उनका भाई था देवदत बहुत ज़्यादा एंबिशियस था बहुत ज़्यादा उसकी एक्छाय थी मगर वो धम जल्दी सीखा और धम में वो इद्धी बल में पारंगत हो गया अब इद्धी बल क्या होता है इद्धी बल होता है जो अलोकिक बल होता है अलोकिक का मतलब है लोक से परेका लोक सरीर को बोलते हैं और सरीर से परेका मतलब है मन का बल यानि साइको सोमेटिक पावर में वो बहुत अच्छा पारंगर था मनोव ज्यानिक वो बहुत अच्छा हो गया था उसको इद्धी बल बोलते हैं और इद्धी किसे जो भी शब्द बनेंगे इसको बाद की संसकारित भासा में जब ये पाली को संसकारित किया गया और मोडिफाइड किया गया तो उसमें इसको इद्धी को रिध्धी बुला गया सृध्धी और सृध्धा करके यानि रिशी वाला जो था रिध्धी देवदत वहाँ हजार भिक्कों के साथ में राजगीर में धम देशना दे रहे हैं और वहाँ जो भिक्कू है वो कासाय वस्त्र में अपने आपको बहुत अच्छी तरह से आच्छादित किये हुए और लाइन में बैठ कर सब धम देशना सीख रहे हैं धम को सीख रहे हैं कासाय जो word है कासाय का मतलब होता है कासे जैसा बेकार का रंग बाद में उसको तामे जैसा बोला गया मगर कासाय जैसा रंग होता है उसमें कोई glory नहीं होती कोई चमक नहीं होती वो सबसे घटिया रंग होता है उसको कासाय रंग बोला है जो कपड़े पैंते थे चीवर के र बुद्ध वो कासाय वर्ष्त या चीवर बोला करते थे. उसका रंग कासाय जیसा था और चुकि भगनवान उसको पेना करते थे तो इसलिए उसका रंग भगवा भी पढ़ गया। यसे मितवा होता है, मितवा ऐसे ही भगवा, तो भगवा कलर भी उसका पढ़ गया और ये भगवा रंग तबी से उसका चल रहा है, ये रंग नहीं था, जो आज की डेट में जिसको भगवा रंग बोलते हैं, केसरी रंग बोलते हैं, ये नहीं था, कासाय रंग था वो, जो बहुत बेकार सा रो घड़ी आरंग होता है तो वहाँ चारिका करते करते भगवान बुद्गे राइट हैंड और लेफ्ट हैंड महा मोगल लायन और सारी पुत दोनों पहुंच गए दोनों पहुंचके वहाँ चारिका की उन्होंने और धम की देशना देदे रहे उसके खाने में कोई कमी ना पड़े इसलिए जो वहां का वेफस्थापक था जो मैनेजर था जो सारी खाने की मैनेजमेंट को देख रहा था उसके पास में किसी उपासक ने बहुत कीमती कपड़ा दिया वस्र दिया कीमती कपड़ा जो हाथ से कड़ा हुआ होगा बहुत अच्छ रह जाए तो आप इस कपड़े का उपयोग करके और खाना ले लें यानि कपड़ा किसी को बेच दे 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 और उससे खाने का सामान ले लें मगर खाना पूरा पड़ गया और कपड़ा बच गया जब कपड़ा बच गया तो ये बात हुआ कि इस कपड़े का क्या करें तो किसी भिक्कू को उसे दे दे अब भिक्कू को देने की बात आई तो सारी पुत और मोगलायन बहुत सीनियर है मगर वो तो अभी अभी आये हैं और कभी कभी आते हैं मगर राजगीर में देवदत तो हमेसा रहते हैं और वो सिखाते भी हैं तो वो कपड़ा देवदत को दे दिया गया और देवदत ने तुरंथ ही उसका चीवर बनवाया और चीवर बनवा के वो इधर उधर घूमने घामने लगे स्रामनेरों में और भिक्कूं में कानाफुसी होने लगी क्योंकि संग का नियम तूट गया संग का नियम ये है कि कोई भी भिक्कू या सामने दान में कोई भी वस्तु आती है उसे अपने नाम से नहीं लिय सकता, number one दूसरी बात अगर संग इसको स्विकार हैगा तो वो संग की प्रॉपर्टी हो जाती है तीसरी बात अगर संग की प्रॉपर्टी होने के बाद में वो उसको मिलती है जिसको उस समय जरूत हो चाहें वो किसी को भी मिले चाहें सामेर हो, चाहें माथेरा हो, या थेरी हो कोई भी हो जिसका नमबर आ जाएगा और जहां वो रखी होगी उसके हिसाब से वो उसको मिलेगी, यह संका नियम था क्वड़ा अच्छा है या खराब है इसका मोह, इसका राग नहीं कर सकता देखूँ, अगर वो राग और मोह करता है तो वो अभी धम में पारगत नहीं है, वो धम को नहीं जानता, रूपर से अगर आप धम को सिखा रहे हैं, फिर तो बिल्कुल नहीं है तो दिक्कत हो जाएगी फिर सामने वाले सीखेंगे नहीं ये बात काना फुसी में होती रही और वहां से कुछ भिक्कू वहां से आगे आने के बाद भगवान के सावित्ती में उन्होंने दस्तन किये उनसे मिले बैठे कुसल छें पूछा हालचल बताया राजगीर की बात चली जब राजगीर की बात चली तो कुछ भिक्कू ने उस घटना को भगनवान बुद्ध को ततागत बुद्ध को बताया ततागत बुद्ध ने इस घटना के उपर जो बात कही नीती, जिस नीती के तहट में देवदत तेशना देने के मिलिये बने, जिस नीती के तहट में वो भिक्कू बने, जिस नीती के तहट में वो ठीचर बने, और जिस नीती के तहट में वो भिक्कू को पढ़ा रहे हैं, वहां उन्होंने अनिती की, उसका सम्मान ने किया, और अ जाबी नहीं पाए उनका हिर्दे बीच में ही फट गया ऐसी हलत उनकी हो गई थी बाद में तो करम फल जो होते हैं कम फल यानि जैसा व्यक्ति करता है अगर वो कोई नीती है उसको अगर तोड़ता है तो उसका रियल्ट उसे जीते जी मिलता है तो भगवान बुद ने जो बात कही वो दो कताओं में है और चोकी पाली भशा थोड़ी गूड होती है फिर भी मैं उसको सर्ल करके आपको यहां बताऊंगा गाथा नमबर 9 में अनिक्सावो कासावंग अनिक्सावो कासावंग का मतलब है कि जिसके अंदर दोस है यानि कि जिसमें कासाय वस्त के अंदर जिसमें दोस है, जिसमें मन के अंदर दोस है, जिसमें पाप है जो पवित्र नहीं है, कासावं का मतलब है यहाँ पर चीवर, यानि कासाय वस्त होगे, यो वत्थंग परी दहिस सती, यानि यो माने जो वत्थंग माने हो गया कपड़ा वस्त्र परी माने चारो तरफ और दहिस सती माने दे के उपर यानि जो सरी के उपर कासा वस्त को लपेटता है मगर मन से दूसित है इसके अंदर पाप है जिसने अपनी बुराईयां नहीं हटाई है जो बुराईयों से युक्त है अपेतो दम सचेन और दूर है अपेतो माने दूर है किस से दम सचेन इन बुराईयों को दमन करने से इनको खतम करने से और सच्चाई से दूर है ने सो कासाव वम रहती ने सो का मतलब है ने माने नहीं सो माने वह है वो कासाव वम रहती इसका मतलब है कि वो अरहती का मतलब है अधिकारी अधिकारी नहीं है कासायवस्त का तो पहली गाता में भगवान ने कहा कि जो व्यक्ति मन के अंदर मेल लगता है और चीवर को ओड़ता है और जो दूर है सच्चाई से और ब्राइयों को छटाने से वो कासायवस्त का अधिकारी नहीं है इसी के उलट यमक वग में वो दूसरी गाथा है गाथा नमबर 10 के अंदर वो ये कहते हैं कि यो चे वंत कसावस्य यो माने जो चे माने और इस पकार और जो वंत माने होता है उल्टी करना वमन करना कसावस्य, यानि जो कसाव का, कसाव का मतलब चित्तमेल की उल्टी कर देता है चित्तमेल की उल्टी का मतलब क्या है चित्तमेल की उल्टी का मतलब है कि आपने अपने अंदर जितनी बुराईया हैं उनका वमन कर दिया, उनका उल्टी कर दिया वंत का मतलब पाली में हिंदी में इसको वमन बोलते हैं यानि उल्टी करना और इसको हिंदी में बोलते हैं संस्कारीரगे भासा में वमन बोलते हैं यानि जिसने वमन कर दिया, उल्टी कर दी किसकी गंदगी की, सारे चित मेल जितने भी उसके अंदर बुराईयां थीं उसकी उल्टी कर दी. सीले सू, सू समाहितो सीले सू का मतलब है कि जो सीलो में सीलो को अच्छी तरह से सू समाहितो, सू माने अच्छा समाहितो माने समाहित कर गए अपने अंदर जो सीलो को अच्छी तरह से अपने अंदर समाहित रखता है यानि सीलो पे चलता है सीलो को मानता है और सीलो की नियमों का पालन करता है उपेतो दम सच्चेन उपेतो माने युक्त है किस चीज से दम सच्चेन यानि जो दमन भी कर सकता है अपनी ब्राईयों का और सच्चाई के देखता भी है अपने सरी को कि अब बुराई आ रही है या नहीं आ रही है जो इस तरह से उप्युक्त है और जो इसको करता है सेवे, से माने वहे और वे माने वास्तमें यानि वहे वास्तमें कासाव, कासावम हर्ती यानि कासाव का अधिकारी है कासाव वस्त का अधिकारी है ऐसा भगवान बुद्ध ने, भगवान बुद्ध ने, भगवान ने कहा ततायकत ने बताया और ये यमकवक की नो और दस गाता हैं, धमपद की नो और दस नमबर गाता हैं धन्यवाद